अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिशाद। कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। Redmi Note 11 device के यूज़र्स के लिए एक गुड न्यूज़ है। जैसे कि कुछ दिन पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था कि Redmi Note 11 device के ग्लोबल वर्जन में Android 12 का सेकेंड अपडेट यानी कि MIUI 13.0.4.0 update के बाद अब MIUI 13.0.5.0 का अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है। तो तब ये जो अपडेट था ये पार्शियली रोल आउट किया गया था, कम्प्लीटली पब्लिक मतलब कि सभी यूज़र्स के लिए ये तब रोल आउट नहीं हुआ था। लेकिन अब आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ ये है कि ये अपडेट अब पब्लिकली सबके लिए ही रोल आउट किया जा चुका है। तो अगर मैं मी कम्युनिटी पे जाऊँ तो यहाँ पर मी कम्युनिटी पे जाने के बाद सिंपली अगर आप फोरम पे जाते हैं तो फोरम पे जाने के बाद Redmi Note 11 के सेक्शन में अगर आप जाओगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो बहुत सारे लोगों को Redmi Note 11 device में ये जो नया अपडेट है ये देखने को मिला है एंड उन लोगों ने उसके बारे में पोस्ट भी किया है, इन्फॉर्मेशन भी दिया है, जैसे कि स्क्रीनशॉट शेयर किया गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। बेसिकली ये जो अपडेट है ये ग्लोबल वर्जन के लिए रोल आउट किया गया है एंड ये पब्लिकली सबको मिलना स्टार्ट हुआ है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो बहुत सारे लोगों को ये जो अपडेट है वो देखने को मिल गया है। तो अगर आपके पास Redmi Note 11 device है और उसमें MIUI 13.0.5.0 का अपडेट अब तक नहीं आया है तो आप जाकर चेक कीजिए, आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको पहले ही देखने को मिला है तो बहुत ही अच्छी बात है। और सबसे अच्छी बात है कि जिसके डिवाइस में 13.0.16.0 का अपडेट था यानी कि Android 11 का अपडेट था, उनके डिवाइस में भी ये अपडेट अब मिलना स्टार्ट हो गया है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। आपके डिवाइस में आपको ये अपडेट देखने को मिला है या फिर नहीं मिला है, ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही।